नमस्कार साथियों, मेरा YouTube channel Suvidha दो हज़ार दस में सादरपूर्वक अभिनंदन। मैं हूं Ravi Kant Bhakat.
सुनो सुनाओ ज्ञान बढ़ाओ पार्ट एक सौ छियासठ के माध्यम से आज बात करेंगे एक जून को घटित महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ जन्मदिवस, पुण्यतिथि, उत्सव एवं अवसरों के बारे में। आज के इस एपिसोड में सन सोलह सौ अड़तीस से लेकर आज तक घटित महत्वपूर्ण घटनाओं को आसान और सरल शब्द में बताएंगे। साथ ही साथ ताजा तरीन घटनाएं यानी कि Current affairs पर एक नजर डालेंगे। अंत में एक स्पेशल टॉपिक पर बात करेंगे। आज का स्पेशल टॉपिक है, क्या एक शख्स को दो अलग अलग कोरोना वैक्सीन दी जा सकती है? जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक ध्यान से सुने, काम करते करते सुने, आराम करते करते सुने और दूसरों को भी सुनाए, ज्ञान बढ़ाएं। सभी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाने वाले सामान्य ज्ञान यानी कि GK को स्ट्रॉन्ग बनाएं। आसानी से आपको, आपके आश्रिताओं को सरकारी नौकरी मिले, इसी शुभकामनाओं के साथ शुरू करते हैं आज की सुविचार से। आज का सुविचार है आधुनिकता की अंधी दौड़। आधुनिकता की अंधी दौड़ में जाने अनजाने हम सब मानसिक रूप में पराधीन की दलदल में फंसते जा रहे हैं। एक निकलना चाहे तो दूसरा खींचता है। इसी के साथ शुरू करते हैं देश और दुनिया के इतिहास में आज ही के दिन घटित अतीत एवं वर्तमान की महत्वपूर्ण घटनाएं। सोलह सौ अड़तीस ईस्वी को पहली बार अमेरिका के प्लायमोथ क्षेत्र में भूकंप के झटके को दर्ज किया गया था। सोलह सौ सत्तर ईस्वी को इंग्लैंड के महाराजा किंग चार्ल्स द्वितीय और फ्रांस के राजा किंग लुइस चौदहवें ने डच विरोधी गोपनीय संधि पर हस्ताक्षर किए। सत्रह सौ छियालीस ईस्वी को फ्रांसीसी सेना ने एंटवर्प पर कब्जा किया। सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी को केंटकी संयुक्त राज्य अमेरिका का पंद्रहवां राज्य बना। अठारह सौ दो ईस्वी को संयुक्त राज्य अमेरिका के पेटेंट और डेनमार्क कार्यालय राज्य विभाग के भीतर स्थापित किया गया। अठारह सौ उन्नीस ईस्वी को बंगाल में सेरामपुर कॉलेज की स्थापना की गई। अठारह सौ पैंतीस ईस्वी को कोलकाता मेडिकल कॉलेज में अध्यापन कार्य शुरू हुआ। अठारह सौ पैंतालीस ईस्वी को हमलिंग कबूतर ने पचपन दिनों में नामीबिया से लंदन तक की दूरी ग्यारह हजार किलोमीटर की यात्रा पंद्रह दिन पचपन दिनों में, में पूरा किया। अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी को कम्युनिस्ट लीग की पहली कांग्रेस पार्टी लंदन में आयोजित की गई। अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को थॉमस अल्वा एडिसन को अपनी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन के लिए पेटेंट हासिल हुआ। अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को ईस्ट इंडिया कंपनी को भंग कर दिया गया। अठारह सौ अस्सी ईस्वी को पहले पे फोन सेवा शुरू की गई।
उन्नीस सौ सोलह ईस्वी को जर्मनी की सेना ने बर्दून के फोर्ट बॉक्स पर हमला किया। उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी को अमेरिका और कनाडा के बीच शांति समझौता बहाल हुए। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को कम्युनिस्ट दलों का पहला सम्मेलन अमेरिका के ब्यूनस आयर्स शहर में आयोजित किया गया। उन्नीस सौ तीस ईस्वी को भारत की पहली deluxe train Deccan Queen Bombay city से पुणे तक चली। उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को सुपरमैन वाला एक्शन कॉमिक्स का पहला अंक प्रकाशित हुआ। उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को ब्रिटिश सेना ने इराक की राजधानी बगदाद पर कब्जा कर लिया। उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को इजराइल और अरब देश संघर्ष विराम पर राजी हुए। उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को जापान के कुकुआ क्षेत्र में कोयला खदान में विस्फोट होने तक दो सौ छत्तीस लोगों की मौत हुई। उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को कनाडा ने रेडियो और टीवी पर तंबाकू उत्पादन और उससे संबंधित विज्ञापनों पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाया गया। उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को रोडेशिया में नब्बे साल बाद अल्पसंख्यक श्वेत लोगों के शासन का अंत हुआ और घोषणा हुई कि देश का नाम बदलकर जिम्बाब्वे कर दिया गया। उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी को cable news network C N N television network का पहली बार प्रसारण शुरू हुआ। उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को ग्वाटेमाला के राष्ट्रपति जॉर्ज सेरानो को सेना ने सत्ता से बेदखल कर दिया। उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी को एच डी देवगौड़ा भारत के प्रधानमंत्री बने। उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी को भारत एवं इजराइल के बीच हवाई समझौता हुआ। उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को मध्य चीन के ह्यूबी प्रांत में सात सौ सत्तर से लेकर दो सौ छप्पन ईसा पूर्व के तीन सौ प्राचीन कब्रों की खोज की गई। उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को हवाई विश्वविद्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका में है में नर चूहे का प्रतिरूप विकसित किया। उन्नीस दो हजार एक को नेपाल के शाही परिवार की नर, नरेश वीरेंद्र विक्रम शाही सहित पत्नी व अन्य परिवार की नृशंस हत्या हत्या के बाद युवराज दीपेंद्र द्वारा भी आत्महत्या, ज्ञानेंद्र कार्यवाहक नरेश बने। इसी साल दक्षिण अफ्रीका का सतमित्र आयोग समाप्त हुआ। सन दो हज़ार चार को इराकी प्रशासी परिषद के प्रमुख सुन्नी नेता गाजी मसाल अजीज अल याबर इराक के नए प्रधान राष्ट्रपति बने। सन दो हज़ार पाँच को अप्पा शेरपा ने माउंट एवरेस्ट की पंद्रहवीं बार सफल चढ़ाई की। उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार छह को चीन के दक्षिण पूर्व झियांग प्रांत के संगीपन गांव में आदि मानव का पद चिन्ह मिला। सन दो हज़ार छह को ही ईरान के परमाणु शोध कार्यक्रम पर अमेरिका के साथ किसी प्रकार के समझौते से पूरी तरह इनकार करते हुए कहा कि यह वार्ता को तैयार है, लेकिन परमाणु कार्यक्रम पर रोक लगाना उसे मंजूर नहीं। इसी साल ब्रिटेन के शिक्षाविद ने इजरायली विश्वविद्यालय के बहिष्कार का निर्णय लिया। सन दो हज़ार सात को ब्रिटेन के सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान करने पर पूरी तरह प्रतिबंध लगा दिया गया। सन दो हज़ार आठ को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी सम्मेलन पर दिल्ली में संपन्न हुआ और अमेरिकी राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी बराक ओबामा ने शिकागो के ट्रिनिटी यूनाइटेड चर्च की सदस्यता से इस्तीफा दिया। सन दो हज़ार नौ को ब्राजील के रियो डी जेनेरियो से पेरिस जा रहे एयर फ्रांस विमान चार चार सात के दुर्घटनाग्रस्त होने से चालक दल के सदस्यों समेत दो सौ अट्ठाईस यात्री की मौत हुई। सन दो हज़ार दस को भारतीय उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद से सेवानिवृत्त हुए बालकृष्णन को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। इसी साल अक्षरधाम आतंकी हमले में के मामले में गुजरात हाईकोर्ट ने निचले अदालत के फैसले को बरकरार रखा। सन दो हज़ार चौदह को नाइजीरिया में फुटबॉल के मैदान में हुए ब्लास्ट में चौदह लोगों की जान चली गई। सन दो हज़ार उन्नीस को सूर्य नारायण पात्र उड़ीसा के विधानसभा अध्यक्ष चुने गए। सन दो हज़ार बीस को अफ्रीका के मूल अमेरिकी नागरिक जॉर्ज फ्लॉयड को पुलिस हिरासत में मृत्यु के बाद अमेरिकी के कई शहरों में हिंसा भड़की। और इसी साल नौसेना का जलपोत I N S जलाश्व श्रीलंका के कोलंबो बंदरगाह से रवाना हुआ। अब उन महान व्यक्तियों को याद करते हैं जिनका जन्मदिवस आज है। इंडियन सिविल सर्विसेज की परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले प्रथम भारतीय सत्येंद्रनाथ टैगोर का जन्म उन्नीस सौ बयालीस को, भारतीय फिल्म अभिनेत्री नारगिस का जन्म उन्नीस सौ उनतीस को, कवि एवं लेखक बलदेव बंसी का जन्म उन्नीस सौ अड़तीस को, भारत के प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी अशोक कुमार का जन्म उन्नीस सौ अंठावन को, भारत के प्रसिद्ध भारोत्तोलक कर्णम मल्लेश्वरी का जन्म उन्नीस सौ पचहत्तर को, भारतीय महिला क्रिकेटर राजेश्वरी गायकवाड़ का जन्म उन्नीस सौ इक्यानवे को हुआ। अब उन शख्सियतों को याद करते हैं जिनका पुण्यतिथि आज है। पंजाब एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल विलियम वेल्कन हेली, का निधन उन्नीस सौ उनहत्तर को। हिंदी फिल्म के अभिनेता नाना पासिकर पालसीकर का निधन उन्नीस सौ चौरासी को। प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक, पटकथा लेखक और उर्दू लेखक ख्वाजा अहमद अब्बास का निधन उन्नीस सौ सतासी को। भारत के पूर्व राष्ट्रपति नीलम संजीवन रेड्डी का निधन उन्नीस सौ छियानबे को। नेपाल के राजा और दक्षिण एशियाई के नेता वीरेंद्र वीर विक्रम शाह का निधन दो हज़ार एक को। एक भारतीय हॉलीवुड अभिनेता रज्जाक खान का निधन दो हज़ार सोलह को। तीन बार संसद रह चुके और पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे फुनसुख नागवाल की कोरोना के कारण मौत दो हज़ार बीस को हुआ। अब बात करते हैं आज ही के दिन मनाए जाने वाले महत्वपूर्ण अवसर एवं उत्सवों के बारे में। आज नीलम संजीव रेड्डी स्मृति दिवस, अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय वास्तुकला दिवस, विश्व दुग्ध दिवस और ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स मनाया जाता है। अब बात करते हैं आज के मुख्य समाचार यानी कि Current affairs पर, जो प्रतियोगिता परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। देश में बीते चौबीस घंटे में कोरोना संक्रमण के एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ दस नए मामले सामने आए, जबकि दो हजार सात सौ पंचानबे लोगों की मृत्यु हुई। इस दौरान उपचार के बाद दो लाख पचपन हजार दो सौ सतासी लोगों को डिस्चार्ज किया गया। विश्व स्वास्थ्य संगठन भारत में पहली बार पाए गए कोरोना वायरस के नए वेरिएंट का नाम डेल्टा दिया है। कोरोना वायरस संक्रमण के इलाज में कारगर समझी जा रही मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कॉकटेल थेरेपी का इस्तेमाल दिल्ली के गंगाराम अस्पताल में शुरू किया गया। बैंक ऑफ बड़ौदा ने अपने ग्राहकों के लिए पॉजिटिव पे कंफर्मेशन शुरू किया। पी एफ अकाउंट को आधार से लिंक करना अनिवार्य कर दिया गया है। गूगल फुटेज में अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज को बंद कर पंद्रह जी बी कर दिया है। यूट्यूब से कमाई करने वाले लोगों को देना होगा टैक्स। घरेलू हवाई यात्रा किराए में तेरह से लेकर सत्रह प्रतिशत तक वृद्धि किया गया। अब बात करते हैं आज के स्पेशल टॉपिक, क्या एक शख्स को दो अलग अलग कोरोना वैक्सीन दी जा सकती है? दरअसल पिछले दिनों यूपी के सिद्धार्थनगर जिले में एक स्वास्थ्य केंद्र पर टीकाकरण के दौरान बीस लोगों को पहली खुराक के कोविशील्ड जबकि दूसरी खुराक में कोवैक्सीन लगाया गया था। इस लापरवाही के मामले में सरकार ने जांच के आदेश दिए थे और मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी सी एम ओ ने एन ए एन एम, प्रतिरक्षण अधिकारी और प्रभारी चिकित्सक पदाधिकारी के विरुद्ध प्रशासनिक कार्रवाई की थी। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि कोविड के टीकों का मिश्रण करना प्रोटोकॉल में नहीं है, इसलिए अगले अपडेट आने तक कोरोना वैक्सीन की मिक्सिंग नहीं की जा सकती है। नीति आयोग के डॉक्टर बी के पाल ने के साथ भी कहा कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन की दो खुराक लगाए जाने वाले समय सीमा को बदलाव भी नहीं किया गया है। उन्होंने कहा, कोविशील्ड की पहली डोज लेने के बाद दूसरी डोज बारह हफ्ते के बाद दी जाएगी। कोविशील्ड कोवैक्सीन की दी गई दो डोज, पहली डोज के बाद दूसरी डोज चार सप्ताह चार से छह सप्ताह के बाद लगाई जाएगी।
साथियों, इसी के साथ आज के लिए विदा लेता हूं। वीडियो देखने और चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर सभी ग्रुप और दोस्तों में शेयर कर दें। अगर आप नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें। नेक्स्ट वीडियो और नई जानकारी के साथ कल फिर मिलेंगे। आपका दिन मंगलमय हो, परिवार के सभी लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे। इसी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।